एक ऐसा सामाचिक और धार्मिक सुधार अंदोलर जिसने भारत में राश्ट्रवादी विचार धारा को आगे बढ़ाने में एक महतपूर्ण भूमिका निभाई हैं। हम बात कर रहे हैं आर्य समाच की। एक ऐसा हिंदू सुधार अंदोलर जिसने समाज में फैले धार्मिक भेद्भाव, जातपात, सती प्रथा जैसी कुरीतियों के लिए जन जन में चेतना जगाने के साथ ही, भारत की संस्कृती, भाशा, शिक्षा के एक शेत्र में सुधार के लिए अनेकों काम किये। आलि समाज की इस्थाफना स्वामी दयानंद सरस्वती जी द्वारा 10 अपरेल सन 1875 इश्वी को मुंबई में की गई थी। जब 19-वे शताबदी में हम अपने संस्कृती को पश्चिमी सभिता से कमतर समझते थे, तब एक ऐसे महान पुरुष का अवतरन हुआ जिनों ने हमें आत्मसम्मान और पुनर जन्म का मार्ग दिखाया। हम बात कर नहीं हैं आधुनिक भारत के महान चिन्तक और महान समाज सुधारकों में से एक स्वामी दयानंद सरस्वती जी की। आरे समाज के संस्थापक स्वामी दयानंद सरस्वती का जन्म 12 फरवरी 1824 को गुजरात के टंकारा में हुआ था। किशोरा अवस्था में स्वामी दयानंद सरस्वती भगवान शिव के सच्छे उपासक थे लेकिन एक ऐसा वक्त भी आया जब उनकी आस्था को ठेस पहुची क्योंकि उन्होंने एक चुहे को भगवान की प्रतिमा पर चढ़ाया गया प्रसात खाते देख लिया। इसके अलावा स्वामी जी के जीवन में कई ऐसी घटनाए घटी जिसने उन्हें हिंदू धर्म की पारंपरिक मानेताओं और इश्वर से संबंधित प्रश्ण पूछने के लिए विवश्च कर दिया। एक संपन्य परिवार से आने वाले स्वामी ध्यानंद सरस्वती ने बचपन से ही कई धार में ग्रंथों, शास्त्रों और संस्क्रित भाषा का अध्यान शुरू कर दिया था। लेकिन एक ऐसा वक्त भी आया जब स्वामी जी ने अपनी सारी सुक्सुविधाओं को त्याग कर एक सन्यासी के रूप में हिमाले के परवतों में तपस्या करने का निर्णे लिया। करीब 25 वर्षों की तपस्या करने के बाद स्वामी जी ने पूरे देश में भ्रमण किया और आर्य समाज के जरीए कई समाज सुधार कारियों को आगे बढ़ाया। देखते ही देखते संपूर्ण देश में आर्य समाज की शाखाएं खुलने लगी। स्वामी जी ने पूरे देश का दौरा करके लोगों को वेदू के महत्व के बारे में समझाया। साथ ही कई धर्म परिवर्टित लोगों को फिर से हिंदू बनने की प्रेणना देकर शुधी आंदूलन की भी शुरवात की। आपको बता दे कि स्वामी द्यानंद स्रस्वती एक एश्वर बाद में विश्वास रखते थे और उनके कई समाज सुधारक कारियों में से बाल विवाह को खत्म करना नारी शिक्षा के साथ ही विद्वा विवाह को प्रोजसाहित करना शामिल है। इसके अलाबा भी स्वामी जी ने आरी समाज के द्वारा परिवर्तन के कई कारे किये। ऐसे में आज हमाको स्वामी जी के भक्तो द्वारा नौइडा के सेक्टर 33 इस्थित आरी समाज की एक शाखा का दौरा कराने वाले हैं। और वहाँ चलकर शाखा के लोगों से ये जानने की कोशिश करेंगे कि स्वामी जी के उपदेशों का ध्यान करने के बाद उनकी जिन्दगी में किस प्रकार से परिवर्तन आए। साथ ही आज के इस दौर में आरी समाज के लिए सबसे बड़ी चुनौती क्या है। हमने नौडा के सक्टर 33 अस्थित आरी समाज की शाखा प्रधान श्री अशोक गुलाटी जी से बात की और उनसे ये जानने की कोशिश की कि आकर शाखा में किस प्रकार से लोगों को अपने धर्म के प्रति जागरुख किया जाता है। और आज के इस दौर में हम किस प्रकार से युवाओं को अच्छे संस्कार दें। हमसे बात करते हुए उन्होंने हमें आग समाच मंदर के गुरुखुल के विशय के बारे में जानकारी दी। तो आप भी सुनिए शाखा प्रधान ने हमसे बात करते हुए क्या कहा। प्रधान भी रह चुका हूँ इस संस्कार आरिस्माच के से लिए अपने पूजे पिता जी से मिले और इस संस्कार में जुड़ा हूँ। आरिस्माच की स्थापना महरशी स्वामी देयर्ण सरस्वती जी ने की थी जो कि 1881-1940 विक्रिमी समत में आये थे। उन्होंने समाच को एक समता समरस्ता के लिए ये धर्म नहीं है धार्मिक नहीं है समाजिक संस्ता हैं। इसने इस्ति उधार के लिए सति प्रधा के लिए बाल विभाग के विरोध में और मूर्थी पूजा के विरोध में अनेकों कारे कियें। सब को इन्हूνने शिक्षा देने के लिए ब्रकारहु किए, इनका धेठा अंग्रेजों को लिए, जब अंग्रेज धेएं तो एह सबी के लिए आधारे जब तक हमारी शिक्षा देने के लिए अगड़े, हुंने सब को एक जुट करने का प्रयास किया, और 1857 की कुला की में भी उनका बहुत योगदान था लक्षी माई राणी की जहांसी पी उनको मिलने के लिए आते थे Mosesह उनको मिलने के लिए आते थे उनके जो विचार थे उसी अनुसार से के एक सब को शिक्षा, समान होनी चाहिए उस शिक्षा धे को लेते हुए उन्हें गुरुकुल की स्थापना की हमारे आज यहाँ पर आरिश समाज मंदिर सेक्टर 33 में गुरुकुल चल रहा है उसका आरिश गुरुकुल को शिक्षा पर्मन समयती है एक कमेटी चलाती है इसमें हमारे समय 40 बच्चे हैं क्रोना के से सो बच्चे करीब हमारे पास होते हैं तो उनको शिक्षा दिख्षा वैदिक शिक्षा दी जाती है संसकार दिये जाते हैं जो सिर्फ गुरुकुल में पढ़ते हैं आपने देखा होगा कि जितने भी बड़े-बड़े चाए स्वामी रेंज है उनकी तारीफ की है लोज ने की है स्वामी शद्णानजनी की है सभी ने उनकी तारीफ की है स्वामी देन का अगर नहीं होते तो शहिद हमारा देश यतनी जल्दी आजाद नहादा हो पाता चुनोती यही है कि आजकल वही चुनोती आज जितनी उस समय थी उस से शायद अधिक मैं समयता हो गई है क्योंकि आम लोग जनता मानना नहीं चाहती कई बच्चे युवा जो हैं वो अभी अकर्शत नहीं हो पाते उनको अपनी पढ़ाई से फुरसत नहीं है स्वामी देन का धे था कि मानव बनो हे मुनश तुम मानव बनो जनकि हमारे आजकल के बच्चे माबाप क्या चाहते हैं कि मेरा बच्चा इंजिनियर बने डॉक्टर बने पाइलट बने या कुछ इंजिनियर बने प्रंतून का धे अधिया सिर्फ कमाना वह देनी होना चाहिए आरी समाज का यहां पर कोई भी धर्म का कभी भी आ सकता है उसके लिए कोई वह नहीं है हम नहीं पूछते कोन है हम सभी को आरिय कहते हैं हम कहते हैं कि आप आरिये आप अपना नाम मत बताइए मेरा नम जैसे अशोग गुलाट उसकि बत्यम गुड़े को यह हमंनुद कि अच्छर्श को इस्योड़ भी गुलाटS एवर को आरिया और नारिंद्र आरिया है सबही को एक समान हमारी यहां में को जाति वा样 हो आती सब समानांए सम्रत नहीं है सम्रत को मनुठ जी ने शुरू Emir. academy — एक अगर, ब्रहमन का मि की है तो ब्रह्मनी बनता पर शुद्र का बच्चा ब्रह्मन बन सकता है ऐसे था करोना काल में यहां पर बहुत एक सत्संग करते हैं वार्श सब्सक्राइब करते हैं जिसमें पहले यज्य होता है देवी यज्य होता है एकठे सब बैठके महिलाएं भी सवाज इकठी होती है है और बच्चे भी होते हैं गुर्य कोटे मैं जो कोई याता है हो वो देते हैं देव Honors करते हैं उसके बाद हमारी सवस्ते होता है δो भजनों का कारिकरह होता है बच्चे संक्ठन शूपत पढ़ते हैं और अ की जिरे आल्दके नियम अभगताते हैं गज्फट थी उसके बा भगर सिंग राजगरु सुखधेव ऐसे ही जैसे जिस मास में उनका जनत दिन होता है या किस्मिति-दिवस होता है हम उनके बारे में और शुरह लिखते हैं ताकि यह हमारी मानें मुल्यों की सुनक्षिक पत्र का है मासिक विश्वारा संस्क्रीब इसका पर प्रमद्ण परबद संभादवी में हूं और यहांद कि सुवाज बौस लाइध पतरा है मातमा गांदी मातमा गांदी चौ राज पतरा ना swalday जा मालूं हो गा ना सुक्ष धेव का मालूं होगा किसी Prize तो यह हम हर समय हर महीने में इसमें डालते हैं इसमें ताकि जहां तक यह पहुँचे बच्चों को पता लगे कुछ कभी ना कभी खूल के अपने आरी धरम और संस्किति के बारे में जैसे सब लिखा हुआ है शादी में हम कराते हैं गरीबों की शादी में कराते हैं और अब दो तिन शादी होने वाली दिन जार दिन के बाद, उसे सहयोग भी जतना हो पाता है, हम करने का प्रयास करते हैं, जारता है लोग यही आते हैं, कहते हैं हमने शादी करनी हैं, तो उनके लिए हम क्या करते हैं, सब उनसे पेपर वर्क लेते हैं, सारे माबाप की कंसेंट होती ह के दोना दोन दो से महाँ पाएंगे तो तबी हम करपाएंगे लोगे शुरू होने शुरू cuánt कुछ हम से लेते हैं और पुरी खर्चछा देखी सावान का खर्चा वागि경 साथिस्थिकिट देना होता है। उसकेबाद हमको एक expresses करा दिवह होती है वैसे आप शादिय कराने जाएं तो लाग पर लग जाते हैं तो हमारी इस संस्था को कोई और आमदिनी नहीं है सरकार को और से कोही अनुदान हमरा अभी कल ही हमेने कुछ ह eco कंबल वगरा आया ओ आया को लोगों को मेरे सोसाइटी के पास में रहते हैं एक मोच्छी को दिया एक आज मैं अभी गरीब बच्चे पर पढ़ते हैं, औरीसा से आयों है, और इनको हम कुछ नहीं लेते हustom, उनका रहन सेन, खाना, पीना, वाना फाल उनका यहां से होता है। इस संसा से कोई भी जुढ सकता है, सभी इसका स्वागत है। वैसे आरे समाज की शाखा का दौरा करने के दौरान हमारा कई अद्भुत चीजों से परचे हुआ जिससे आप इस वीडियों में देखेंगे शाखा के गुरुकुल में पढ़ने वाले विद्यार्थियों और वहां के अध्याफ़कों से बातचीत करते हुए हमने वहां के तौर तरीखों के बारे में जाना और हमने उनसे ये भी जाना कि आरे समाज की शाखा में उन्हें किस तरह से प्रशिक्षट किया जाता है मेरा नाम तारचंद सर्माय मैं हरियान से बीलों करता हूं पर मैं अभी कुछ सारुसे मैं साथ वर्श हो गए मैं आरसमाज नवटा के अंदर रह रहा हूं और यहां पर शिक्षा अध्यन कर रहा हूं वरना पढ़े लिखे आतंकवाद में भी बहुत हैं लेकिन जो वैबार के साथ सिक्षा दी जाती है वो यह समाज से ही मिलती है इस समाज का मुख्यों देश है सबकी सारे को नती करना है मुझे मेरे विचारों में मैं गाव में था तो मुझे बिल्कुल पढ़ना लिकना मेरे है मन्स क्काम्यट कराब हो चुकी थी लेकितना मैं हाया मुझे पता चला वह यारे समाज यह होता है इतने अछे लोग होते हैं तो मैंने यहां पर पर बहुत सा अपना बदलाव कि मेरे बहुत तो मुझे बहुत अच्छा लगा कि मैं इस समझ मैं पहले क्यों नहीं आया या मेरा नाम राज कुमारी सर्दाना है मैं कई सालों से यहां रहती हूं और इस समाज की सोच बहुत उंची है इश्वर में विश्वास करते हैं यह जहाइब और यहां वाले लोग समाज का कल्यान और अपना उठान चाहते हैं समाज की स्थिती के लिए अरी समाज बहुत जुरूरी है अरी समाज के स्थापक महरिशी स्वामी दयानंद है उनका लिखित गरंद सत्यार्थ परकाश है जिसमें जीवन मूलियों की सारे पहलिव हैं उन्होंने किसी पहली को नहीं छोड़ा अपने जीवन का उधार करो और मुक्ति के रास्ते पे चलो अब आरी समाज की शाखा का दौरा करने के बाद आपको कैसा महसूस हुआ कॉमेंट करके हमें जोर बताईएगा फिर मिलेंगे किसी नई कहानी के साथ तब तक देखते रहें बिंग खुमक कर